यह वेलकम, माइ प्लाइजर, मैंशन नौट, क्या आप जानते हैं कि हम इन तीन फ्रेजिस के अलावा भी थेंक्ट्यू का लग्टना से रप्लाई कर सकते हैं? Hello friends, मैं हूर रियाज और आप देख रहे हैं मिरे यूट्यूब चैनल रियाज English Classes दोस्तो इस वीडियो में मैं आपके साथ 8 ऐसे प्रेज़ शेयर करोंगा जो आप थेंक्यू का रप्लाई देने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं So make sure you watch this video till then and if you haven't subscribed my channel yet then subscribe it right now and click on the bell icon so that you never miss any update from me. So let's begin Number one you got it दोस्तो ये फ्रेज यूएस में बहुत पॉपलर है और इसका मतलब you are welcome सही होता है तो दोस्तो अगर आप किसी के reply करना है thank you का तो आप you got it भी गोल सकते हो इसका भी same मतलब है you are welcome Number two no worries इसका मतलब है कोई दिक्कत नहीं है Number three not a problem मतलब कोई परिशानी नहीं है आप thank you के reply में not a problem भी यूज कर सकते हैं इसका भी मतलब यह ही है कि मतलब कोई परिशानी नहीं कोई दिक्कत नहीं है Number four it was nothing दोस्तों thank you के reply में आप कभी कबार यह भी बोल लगते हैं it was nothing मतलब यह कुछ नहीं था यानि के मैंने तो तुम्हारी बज़रा सी मदद करी है यानि यह तो कुछ नहीं था it was nothing Next phrase I am happy to help इसका मतलब है मैं आपकी मदद करके खुश हूँ Number six not at all thank you के reply में हम use कर देते हैं not at all इसका मतलब होता है यह मतलब कोई बात नहीं है बिल्कुल भी कोई दिक्कत की बात नहीं Number seven पर जो आता है वो एक phrase नहीं बलकि एक word है जो thank you के reply में आप use कर सकते हैं और वो word है sure Number eight and the last one anytime दोस्तों अगर आपको किसी को बहुत polite way में thank you के reply देना है तो आप anytime यूज कर सकते हैं इसका मतलब होता है किसी भी समय उसकी मदद के लिए तो यह है उसकी मदद के लिए तो दोस्तों यह थे वह आट हैसे phrases जो आप किसी से thank you के reply देने के लिए इस्तमाल कर सकते है मैं उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना वीडियो को शेर करना और चैनल को अभी थक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल आइकन को प्रेस कर लिजिए इससे को भ किया बाइ